राम लला का प्राण पतिष्ठा समारो अब बेहद नजदीक है श्रधालू का इंतजार भी खत्म होता जा रहा है क्योंकि राम जी के दर्शन करने की बेज सबरी अब अपने चरम पर पहुँच चुके है लोगों को बस राम दर्बार के खुलने का इंतजार है राम लला के विराजित होने से पहले अब राम की मुर्ती का भी जो चैन था ये जो प्रक्रिया थी इसे भी पूरा कर लिया गया है यानि कि राम जी की मुर्ती भी चुन ली गई है और अब राम लला के जलाभी शेक के लिए काशी से एक बेहत सुनेहरा घड़ा मंगवाया जा रहा है जी हां अब राम मुर्ती के बाद ये भव्य घड़ा भी श्री राम की मुर्ती पर जलाभी शेक के लिए मंगवाया गया है दरसल राम लेला की प्राण पतिष्ठा के पहले ही काशी और अयोध्या का अटूट नाता दिखाई दे रहा है काशी से अब एक वाइट मैटल जिसे जर्मन सिल्वर कहते हैं उसे सहस्त्र छिद्र जलाभी शेक घड़े को भी अब तयार कर लिया गया है जिससे प्राण प्रतिष्ठा के दौरान राम लेला का जलाभी शेक होगा जी हां ये भव्य घड़ा ख एक सेट कमंडल या लुटिया आजमनी और चोटी तश्तरी को भी तैयार करके फिनिशिंग की जा रही है कि काशी की तंग गलियां पूरी दुनिया में जानी जाती है उन्हीं तंग गलियों में एक से बढ़कर एक कलाकार बैठे हैं जिनके हुनर का लोहा पूरी दुनिया में माना जाता है बता दें इलाके में वाइट मैटल यानि कि जर्मन सिल्वर के आर्टिस्ट लालू कशेरा भी रहते हैं जो कि अपनी पांचवी पीड़ी में इस परंपरा को आगे बढ़ा रहे हैं इस बार इनको ये जम्मिदारी मिली है अयोध्या में राम लेला के जलाभ प्षिद्र मशीन के जरिये किये गए हैं ये घड़ा राम लिला के जलाभी शेक के लिए सिर्फ एक पीस ही तयार हुआ है राम लिला की प्रहन प्रतिष्टा कराने वाले कर्मकांडी विद्वान गुरू जी लक्षमी कांदिक्षित के ओर्डर पर ये घड़ा तयार किया सेट में एक छोटा सा कमंडल है जिससे जारी अलुटिया कहते हैं इसका उपयोग मंतरो चार के वक्त होता है श्रंगे भी तयार किया गया है जिसका उपयोग रुद्रा भी शेक के वक्त होता है बोलने में रामण को सिविधा होती है और इसी से अभी सिख होगा राम लेलाई का ये वाइड मेटल येस का सिल्वर वाइड मेटल सिल्वर है जर्वन सिल्वर बोलते इसको और ये लागत इसकी छेजार रुपय पोड़े बता दें कि 10 जन्वरी तक इस घड़े का निर्मान कारे पूरा हो जाएगा और इसे अयोध्या की राम नगरी में विजवा दिया जाएगा राम लला के आगमन की सारी तयारियां हो चुकी है ऐसे में भव्य राम मंदिर भी बनकर तयार है जल्द ही यहां आयोजन होने वाला है यानि 22 जन्वरी को राम लला अपनी जन्म भूमी में विराजत होंगे ऐसी स्थिती में हर तरह की तयारियां फूर्ण कर ली गई है अयोध्या नगर भी दुलहन की तरह सचकर इस दिन का इंतजार कर रहा है इस मामले में आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बिताए खबर अच्छी लगी हो तो शेयर करना ना भूले